आपको प्रोटेक्टर के हेल्प से एंगल करना है और उसके कोई भी नाम आपको सब उसकर की लिखने हैं तो फर्स्स जो क्रिश्चन है वह हमारा 60 डिग्री है 60 डिग्री अंगल जब आप बनाएंगे तो उसको बनाने विए सबसे पहले आपको एक लाइन ड्रॉ करना प्राइब अगर इस लाइन को यहां पर पूट करते हैं इस कॉर्णर को इस मिट पॉइंट पर रखते हैं तो 60 यहां पर कुछ यहां पर इसका जो हमारा एंगल बनेगा वह कुछ ऐसा अब इसका हम नाम ने देंग पी क्यू आप कुश्चन सेकेंड में आपको बनाना है 120 डिग्री आपको से में लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा लाइन ड्रॉ करने के बाद फिर आप इस लाइन को अगर करने आपको टुक्ठा के लगाएंगे तो जो मिट पॉइंट है कॉर्णर से आप अटाइच करेंगे आपको 120 डिग्री थोड़ा से दीशे साव मिलेगा यह देखिए यहां पर यह देखिए 120 डिग्री में तो आमें आपर थोड़ा से इधर जाएगा 120 डिग्री में बनाना अगर आपने नहीं देखा है तो आप बर विजट कर लेजए 90 डिग्री के अंगल कर से बनेगा इसके लिए कि आपको लाइन ड्रॉ करने से पहले है लाइन ड्रॉ करके आप चाहिए इस को नाइप बनाएंगे जो आपकी एंगल बनेगा वह स्टेट बनेगा इंदम यह दे आपको आपको कोई बनाना है आपको करना है तब ही आपको आपको लाइन ड्रॉ किया इस लाइन पर यहां पर तूट करते हैं इसका इंड़ पॉइंट और इसका मेड़ पॉइंट अगर हम एड़ करेंगे तो बन फिफ्टी डिगर यहां पर मिलेगा तो जब आप एंगल बनेगा कुछ ऐसा आपको इसका नाम दे देते हैं क्यू आपको एंगल आपको मुने बताया है कि आपको लाइन ड्रॉ करना है लाइन ड्रॉक रखने के बार पर रिटेटी डिगरी बनाना है तो आपको 30 डेगर आपको इसको रखेंगे यहां पर आपको इसको रखेंगे विफ्ट करेंगे विफ जे इन पॉइंट पॉइंट और यह मिलेगा आपको क्या मिलेगा लाइन ट्रोगने के वाद जब भी इसका इंट पॉइंट और इसके मिदेट पॉइंट को अफटेच करोगे तो 165 आपको बलेगा कुछ यहाँ ठीक है तो हम इतनी पे इंगल बना देखें अशा करता हो कोशन समझ में आऊगा अगर आपको कोशन समझ में आया तो अधिसमी शौट यह पिर चलतें यह 45 डिगा आपको इंगल बनाना है 45 डिगा अब करना पूदेगा लाइन डॉक करने के बाद पुइंड और पॉइंड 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 लिए तो आपको 45 दिए कुछ यहां पर मिलेगा आप देख सकते हैं तो यहां पर आपका कुछ ऐसा बनेगा 45 दिए आप नाम ने दिए ए बी एंड सी ठीक है आशार करता हूं बताएं ने सब्सक्राइब आपको अच्छी लगी तो लाइक और सुसाइब जिरुएंड थाक्यू